ओम शांते आप सदा संपूर स्वस्त रहे मस्त रहे आपके मस्तथ पर परमात्मा की आशिरवादों का हाथ सदा रहे इनी शुब कामनाओं के साथ हमारे जीवन एक यात्रा है बच्पन से लेकर व्रत्यु तक के एक यात्रा इस यात्रा में कई बार हमारे से कुछ मिस्टिक्स कुछ बोले हो जाती है कभी हमारे से किसी को दर्द मलता है हमारे से किसी का नुकसान हो जाता है या फिर किसी के जीवन में दुख आने का कारण हम बनते हैं या तो फिर कभी कोई व्यक्ति हमारे जीवन में नुकसान करने के नमित बन जाता है किसी से दोका मलता है तो किसी से हमारे साथ कोई गलत व्यावार हो जाता है जो भी है एक भूद काल बन जाता है और हम उसको जब पकड़ कर बैठते हैं मेरे से भूलो गई तो बार बार मैं एक अपने मन में गल्ड कॉंशिस लेकर बैठ जाते हूँ मेरे से नहीं होना चाहिए था मैंने ऐसा क्यों किया थोड़ा उस समय हम सोच समझ कर चलते थो गल्ड कॉंशिस या फिर उस रिष्टे ने मेरे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था उनके लिए नफरत या तिरसकार की भावना अभी जो बीथ चुका सुबीथ चुका I cannot revisit my past हम जीवन में पीछे तो नहीं जा सकते ना लेकिन आगे तो बढ़ सकते हैं पलीज अपने भूत काल को बार बार याद करना मना bad past को दर्द वाले भूत काल को बार बार याद करना मना खुद के वरतमान को दुखी करना जब हम वर्तमान को दुखी करते हैं तो भविश भी दुखी होगा न एक्चल मैं मुझे करना क्या चाहिए चलो, अगर मेरे से गलती हो गए मेरी कारण किसी का नुक्सान हुआ तो मैं दिन में चार-पांच बार मनी-मन पर्मात्मा से और उस आत्मा से शमा याचना करो इससे मेरा मन हलका हो जाएगा अगर किसी ने मेरे साथ गलती किया है तो मैं बड़े दिल से उन्हें माफ कर दू तो इससे भी मेरा मन शान्त हो जाएगा तब ही हम आगे बढ़ सकेंगे ध्यान में रखना बीता हुआ हर पल जिंदगी को समझने का अच्छा मौका है और आने वाला हर पल जिंदगी जीने का अच्छा मौका देता है और इसलिए आज से जो भी बीती हुई बाते हैं जो मुझे अशान्त करती है जो बाते मुझे दुखी करती है प्लीज उन्हें छोर दो लेटको करो भूल जाओ तभी हम आगे बढ़ सकेंगे जिंदगी बहुत बढ़ी है मुझे आगे बढ़ना है और आगे बढ़ना है तो इन बातों को आज से फुल स्टॉप तभी आपके अंदर खुशी का स्टॉप बरबूर होता जाएगा शांती का स्टॉप बरबूर होता जाएगा तो करेंगे आज फुल स्टॉप हापी डे ओम शांती हापी बरबूर होता जाएगा जाएगा प्रॉप प्रॉप गुल खातवा